Welcome back students, geometrical optics के नेक्स्ट लेक्चर में आज हम बात करने वाले हैं लेंस के बारे में। तो लेंस क्या होता है? लेंस बहुत ही अच्छा टॉपिक है, CLASS 10th के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एंड CLASS 12 के भी पॉइंट ऑफ व्यू से। मेरा टारगेट है NEET एंड JEE को, तो CLASS 12 तक हम लोग कवर करने वाले हैं। ओके, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं लेंस क्या है, इसका image formation कैसे बनेगा और लेंस कैसे कितने टाइप के होते हैं। अगर किसी लेंस के पास अगर ऑब्जेक्ट धीरे धीरे पास लेके आए, इनफाइनाइट से अगर पास लेके आए तो image पर क्या इफेक्ट होने वाला है, इसके बारे में हम देखते हैं। हम लोग देखे हैं ना कि ऐसे कि ये बाहुबली वाला मूवी देखे हैं आप लोग, बाहुबली 2 में वैसे भल्लार दे वैसे देखता है ना ऐसे लेंस को आगे करके, दिस इज द लेंस, ठीक है। और अभी मैं इसे चश्मे में पहना हूं, दिस इज द लेंस। तो मेरा नाम है सूरज त्रिपाठी और ये आपका खूबसूरत सा चैनल Physics Mentor। स्टार्ट करते हैं Geometrical optics में लेंस के बारे में। क्या है लेंस? तो लेंस एक्चुअल में कांच के ठोस गोले का एक कटा हुआ भाग होता है। क्या होता है? कांच का एक ठोस गोला होता है। इमेजिन करिए ये एक स्फीयर है और ये किसका स्फीयर है? ग्लास का है। ग्लास का है, अब पूरा भरा हुआ है, ठीक है। ये क्या है? ये क्या है? पूरा भरा हुआ है, बिल्कुल कांच है ना, कांच है, बिल्कुल सॉलिड है, बॉल की तरह एकदम बिल्कुल क्या है, सॉलिड है, एकदम सॉलिड है, ठीक है। ये क्या है? एकदम सॉलिड है। अब अगर इसको हम लोग कट कर दें, ठीक है, और एक और स्फीयर मान लें, एक और कांच है, ये भी पूरा क्या है, भरा हुआ है, ऐसा मान लिया जाए भरा हुआ है, ठीक है, ये क्या है, भरा हुआ है। अब इसको हम यहाँ से कट करके निकालें तो इसका शेप कुछ ऐसे कट के बाहर आएगा, और अगर हम यहाँ से इसको कट करके बाहर निकालें तो इसका शेप कुछ ऐसे कट के बाहर आएगा, ठीक है। और इन, जब इन दोनों को जब जोड़ देते हैं तो हमारा बन जाता है एक लेंस, जिसको बोलते हैं CONVEX LENS। इसको क्या बोलते हैं? CONVEX LENS। क्लियर? अब एक बात और, CONVEX LENS के एक ये है प्रॉपर्टी है, ऊपर हम अभी types के भी बात, बात करेंगे कि CONVEX LENS कितने प्रकार के बन सकता है। ये पर अपना प्रिंसिपल एक्सिस है। अब ध्यान से समझना कि जब यह एक स्फीयर था, ये पूरा एक स्फीयर था, तो इसी का एक कटा हुआ भाग था, ये दिस इज द कटा हुआ भाग, एंड ये एक सेंटर है, यहाँ पे क्या हम मानेंगे सी वन, ये भी तो एक स्फीयर का कटा हुआ भाग है, इसका क्या मान लेंगे, C two, means first centre of curvature and second centre of curvature. Clear. तो अगर हम ये बात करें तो ये एक्चुअल में लेंस, लेंस का जो सेंटर है इसको हम अगर हम मान लें, क्या मान लें, ओ मान लें, ठीक है। एक्चुअल में लेंस जो है वो काफ़ी पतला होगा, एक प्लेट की तरह होगा, बिल्कुल एक प्लेट, ठीक है। तो एक्चुअल में यहाँ पे फिगर को फील कराने के लिए ऐसे बनाया जाता है। तो यहाँ पर एक्चुअल में ये एक सेंटर है ओ इसका, ठीक है। तो अब ये लाइट को अगर पैरेलल लेके जाएंगे तो कैसे ऐसे क्या होगा, कन्वर्ज होगा, ठीक है। तो कैसे कन्वर्ज हो रहा है इसके बारे में हम देखेंगे। अगर इसी का अगर हम लोग इसका कट करने का तरीका देखना, इसको हम ऐसे कट कर दें, ऐसे मीन्स एक ऐसे शेप में कट करके बाहर निकाल दें, ठीक है। और इसी को भी हम लोग एक ऐसे कट करके बाहर निकाल दें, ठीक है। अब एक ऐसे हम इसको मिटा दें और इसको हम एक ऐसे कट के बाहर निकालें और इन दोनों को जब जोड़ दें तो ये कैसा बनेगा, ये इस शेप का बन जाएगा। इसको बोलेंगे concave lens. इसको क्या बोलेंगे, concave lens. क्लियर। यानी कि जो बीच में पतला हो और किनारों का क्या हो, मोटा हो। मीन्स यहाँ पे क्या था एक्चुअल में, उत्तल में क्या था, उत्तल में, उत्तल मीन्स CONVEX, CONVEX में क्या था, ये बीच वाला पार्ट क्या था, थिक था, और ये साइड वाला पार्ट क्या थे, थिन थे, ठीक है। तो इस तरह के जब शेप आएगा तो वो क्या बनेगा, उत्तल लेंस मीन्स CONVEX lens. और जब ये बीच वाला पार्ट क्या रहे, थिन रहे, और ये साइड वाला पार्ट क्या रहे, थिक रहे, तो ये कौन सा लेंस है, CONCAVE lens. क्लियर। अब इसमें concave lens में अब हम image formation की बात करेंगे कि जब पैरेलल लेंस लाइट जब जाती हैं, ठीक है, जब लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के जब पैरेलल चलती हैं तो लेंस से टकराने के बाद कैसे डाइवर्ट होती है, डाइवर्जेंस होती है, और जब किसी लेंस से टकराती है कैसे वो कन्वर्ट होती है, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर। तो हम इसको मिटा देते हैं। तो लेंस क्या है, तो लेंस क्या है, तो लेंस एक कांच के ठोस गोले का एक कटा हुआ भाग होता है जिसके जो दोनों तल क्या होते हैं, परावर्तक होते हैं, वही लेंस कहलाते हैं। ठीक है। अगर आपको हिंदी मीडियम में एंड इंग्लिश मीडियम में अगर आपको नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का ग्रुप है जो चैनल का ये Physics Mentor के नाम से है, उसको जाके ज्वाइन करिए। वहाँ पे आपको बिल्कुल नोट्स, परफेक्ट नोट जो मेरा खुद का राइटिंग से लिखा हुआ नोट्स आपको मिल जाएगा, और बहुत ही सिंपलेस्ट वे में, किसी भी बुक का मैच नहीं करेगा, वो बिल्कुल साधारण भाषा में नोट्स को दिया गया है।
तो स्टार्ट करते हैं लेंस के बारे में। तो लेंस हम लोग समझ गए, लेंस कांच के ठोस गोले का एक कटा हुआ भाग होता है जिसके दोनों तल क्या होते हैं, परावर्तक होते हैं। एक तरफ कर्व शेप का होता है, एक तरफ प्लेन भी हो सकता है, या तो दोनों तरफ कर्व हो। क्लियर। तो अब हम बात करते हैं लेंस के टाइप के बारे में। तो लेंस का एक टाइप है CONVEX LENS, ठीक है, और एक है CONCAVE LENS, ठीक है, convex lens and concave lens. तो हम कॉनकेव को अब कुछ टाइम बाद पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे CONVEX के बारे में। तो लेंस भी हटा दें, अब हम पढ़ेंगे CONVEX LENS। तो CONVEX LENS को बेसिकली हम लोग कैसे बना सकते हैं, तो एक ऐसे ये है CONVEX LENS, अगर हम इसको ऐसे बना लें, ठीक है, इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, या फिर इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं। क्लियर, ये CONVEX के टाइप हैं। क्लियर, इसको हम लोग बोलते हैं बाई CONVEX LENS, मीन्स दोनों तरफ से क्या है, उभरा हुआ है। तो जब दोनों तरफ से उभरा हुआ होता है तो उसको बोलते हैं बाई CONVEX LENS। क्लियर। तो अब सुनिए, अगर रिफ्रैक्टिंग surface सेम है तो ये भी आर होगा और ये भी आर होगा। अगर रिफ्रैक्टिंग surface सेम है तो ये भी आर होगा, ये भी आर होगा। क्लियर। लेकिन अगर रिफ्रैक्टिंग surface अलग-अलग है तो ये आर वन होगा और ये आर टू होगा, लेकिन दोनों ही उभरे हुए हैं। क्लियर। अब एक बात और, हम अगर इसकी बात करें तो एक होता है प्लेनो CONVEX LENS, एक तरफ प्लेन होगा और दूसरा तरफ क्या होगा, CONVEX होगा। जैसे ये दोनों हैं, ये क्या है, plano convex lens, plano convex lens means एक तरफ CONVEX है और एक तरफ क्या है, प्लेन है। एक तरफ CONVEX है और एक तरफ क्या है, प्लेन है, तो इसको क्या बोलेंगे, प्लेनो CONVEX LENS। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसका तो आर वन आर होगा, लेकिन इसका क्या होगा, इनफाइनाइट होगा। मीन्स आर टू की वैल्यू अगर हम ये ले लें, ठीक है, अगर हम ऐसे लिख लें, यहाँ पे आर टू की वैल्यू क्या है, इनफाइनाइट है, और आर वन की वैल्यू तो आर होगा। यहाँ पर अगर हम लोग ले लें ये प्लेन वाला, अगर यहाँ पे ले तो ये इनफाइनाइट हो जाएगा और ये आर हो जाएगा, ठीक है, आर वन नहीं आर ही ले लें। क्लियर, इन दोनों के बारे में बता एक मिनट।
अब हम इसके बारे में बात करें, क्लियर। तो इसका नाम है CONVEX CONCAVE LENS, क्लियर। तो ये CONVEX LENS के अलग अलग टाइप है, यहाँ पर भी आर वन होगा और ये भी आर वन होगा, ये कभी इक्वल नहीं हो सकते, आर वन आर टू होगा, क्लियर। तो एक होता है बाई CONVEX LENS, एक होता है प्लेनो CONVEX LENS और एक होता है CONVEX CONCAVE LENS, क्लियर। पहला CONVEX है फिर CONCAVE है। तो ये है अपना CONVEX LENS के प्रकार। तो CONVEX LENS होता क्या है, तो ऐसा यह कांच के ठोस गोले का, ये कांच के ठोस गोले का एक ऐसा कटा हुआ भाग है जिसके बीच का भाग क्या होता है, मोटा होता है, थिक होता है, और साइड वाले पार्ट क्या होते हैं, थिन होते हैं। कहीं भी देख लीजिए, यहाँ पे थिक है, यहाँ पे थिन है, तो ऐसे लेंस को क्या बोलेंगे, CONVEX LENS बोलेंगे, क्लियर। तो अब हम बात करते हैं CONCAVE LENS के बारे में। तो आप इतना नोट कर लीजिए, ये फिगर बना लीजिए, ये नोट कर लीजिए, ठीक है। तो हम मिटा देते हैं वीडियो को, यहाँ पे अच्छे से समझ लीजिए। जब एक बार समझ में आ जाएगा ना तो नोट्स अपने आप ही बना सकते हो आप। और नोट्स बनाने में अगर प्रॉब्लम हो रही है ना तो आप क्या करिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए और टेलीग्राम का मेरा एक ग्रुप है, उसको आप ज्वाइन करिए और वहाँ पे लिखिए सर मुझे नोट्स की ज़रूरत है इस टॉपिक का, तो उस टॉपिक में आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा, क्लियर। तो इसको हम मिटा देते हैं, मिटा दें, चलो नोट कर लीजिएगा। अब हम बात करेंगे कॉनकेव के बारे में। देखो लेक्चर को बहुत ही आराम आराम से शूट किया जा रहा है ताकि आपको बहुत, अगर कोई लड़का बिल्कुल नहीं जानता है तो वो भी समझ जाए, ठीक है। लेक्चर थोड़े बड़े होंगे, घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आराम आराम से समझना है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना है, मान लीजिए कि 50 किलोमीटर की दूरी है, तो आप तीन तरह से जा सकते हैं। एक सपोज दैट कि मर्सिडीज गाड़ी में, मान लीजिए कि यहाँ पे आपका एक घर है, घर एक मंदिर, ठीक है, यहाँ पर आपको जाना है, सपोज दैट ये टेम्पल है, यहाँ से आपका, यहाँ पे पोजीशन ए से आप जाना शुरू किए पोजीशन बी पे, तो एक तो आप मर्सिडीज गाड़ी में या बीएमडब्ल्यू गाड़ी में जा रहे हैं, राइट, बीएमडब्ल्यू, बीएमडब्ल्यू गाड़ी से जा रहे हैं, तो बीएमडब्ल्यू गाड़ी का स्पीड है 120 किलोमीटर पर आवर, वाह। एक अपना है, आप क्या कर रहे हैं, ठीक है, आप इससे जा रहे हैं बाइक से, क्लियर, यहाँ पे आप बैठ गए, अब आप बाइक से जा रहे हैं, क्लियर, अब बाइक से जा रहे हैं, इसका स्पीड है 50 किलोमीटर पर आवर, क्लियर। अब आप ये क्या कर रहे हैं, अब आप पैदल जा रहे हैं, ठीक है, अब आप पैदल जा रहे हैं, ठीक है, आपकी स्पीड है, आ, आपकी स्पीड है कितना माने, आ, एक किलोमीटर पर आवर। तीनों लोग यहाँ पे पहुँच रहे हैं। पहुँचने के बाद रास्ते में क्या-क्या पड़ने वाला है, हर चीज़ के बारे में अच्छे से डिस्कशन कौन करने वाला है, ए वाला, बी वाला या सी वाला? निश्चित है सी वाला अच्छे से बताएगा, कितने घर है, कितने कलर है, कितने क्या है, ये सब कुछ चीज़ें बता देगा। तो हम लोगों का जो लेक्चर है वो इसी स्पीड में चलेंगे, हम लोग अच्छे से चलेंगे, आराम आराम से चलेंगे, सब कुछ समझते चलेंगे, ठीक है। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अपने पास अच्छे से टाइम है तो टाइम निकाल करके ही आप लेक्चर को शूट करिए, मतलब देखिए, ताकि आप नोट्स जरूर बनाइएगा। सबसे पहली बात, नोट्स कॉपी और पेन लेकर के जरूर बैठिएगा। चलिए हम लोग बात करते हैं अब concave, concave lens. Concave lens क्या होता है? तो यह कांच के ठोस गोले का ऐसा कटा हुआ भाग है जिसके बीच का भाग क्या होता है, पतला होता है, और किनारों का भाग क्या होता है, मोटा होता है। ये ऐसे बनता है, ठीक है। हम मान ले रहे हैं इसका आर वन और ये आर टू, हो सकता है दोनों सेम हो, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं बाई CONCAVE LENS, ठीक है। अगर हम एक तरफ प्लेन कर दें और एक तरफ कॉनकेव कर दें तो इसको बोलेंगे प्लेनो CONCAVE LENS. तो प्लेनो CONCAVE LENS ऐसे भी तो बनाया जा सकता है, राइट। एक तरफ क्या है कॉनकेव है, एक तरफ क्या है प्लेन है, तो कॉनकेव प्लेन लेंस भी बोल सकते हैं इसको। आप सुनिए, अगर हम एक काम करें कि दोनों तरफ क्या कर दें, इसको हम ऐसे भी तो कर सकते हैं, एक मिनट, हाँ, इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम ऐसे भी तो कर सकते हैं, क्लियर। इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, तो इसको हम बोलेंगे कॉनकेव CONVEX LENS. इसको क्या बोलेंगे, CONCAVE CONVEX LENS. ये इसका आर वन की वैल्यू यहाँ पे इनफाइनाइट हो जाएगा और are to की वैल्यू कुछ ना कुछ होगा। यहाँ पे आर वन की वैल्यू क्या होगा, कुछ ना कुछ होगा, और are to की वैल्यू क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। यहाँ पे आर वन की वैल्यू कुछ ना कुछ होगा, are to की वैल्यू कुछ ना कुछ होगा। यहाँ पे आर वन जो है वो आर के भी बराबर, दोनों रेडियस ऑफ कर्वेचर इक्वल हो सकते हैं, ठीक है। तो ये है अपना CONCAVE LENS. तो CONCAVE LENS क्या होती है, मीन्स अवतल लेंस क्या होती है, तो ऐसा लेंस जिसके बीच का भाग क्या होता है, पतला होता है, और किनारों का भाग क्या होता है, मोटा होता है। ऐसे लेंस को क्या बोलेंगे, CONCAVE LENS बोलेंगे।
अब हम बात करने वाले हैं कुछ इमेजेस फॉर्मेशन की, कुछ इसके नेचर्स हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो इसको आप नोट करिए, फिगर बना लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मिटा देते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं image formation की। तो उससे पहले कुछ हम लोगों को क्या है, उससे पहले हम लोगों को कुछ क्या है रे डायग्राम है उसको समझना है। तो हम लोग कॉन्वेक्स के बारे में पहले पढ़ेंगे, कॉन्वेक्स को अच्छे से डिस्कस कर लेंगे, उसके बाद से क्या पढ़ने वाले हैं अच्छे से ध्यान से समझना। एक्चुअल में ये जो लेक्चर है वो नीट एंड जेई लेवल, मेरा पूरा फोकस इसी पे है ही, मेरा पूरा फोकस इसी पे है, ताकि बच्चों को सिलेबस के साथ साथ इसके बारे में देखना। एक्चुअल में टीचर का काम क्या है ना, सपना दिखाना और रास्तों को दिखाना, ठीक है। रास्तों पे चलना नहीं है, रास्तों पे तो बच्चों को चलना है, मतलब आपको चलना है, ठीक है। मेरा काम क्या है, मंजिल बता दिया, रास्ता बता दिया, चलना आपको, ठीक है। तो हम बात करते हैं CONVEX LENS के बारे में। तो CONVEX LENS को पूरा इमेजेस फॉर्मेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सपोज दैट कि यहाँ पे एक कुछ हम लोग प्रॉपर्टी पढ़ने वाले हैं। पहली प्रॉपर्टी इसकी ये है कि ये अपना लेंस है, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है। तो अगर लाइट इस लेंस के सेंटर ओ से अगर पास करके जाए तो सीधा निकल जाएगा, क्लियर। अगर ये लाइट रेज इससे पास करके जाएगी तो सीधा निकल जाएगी, बिना डेविएट हुए सीधा निकल जाएगी। यही प्रोसेस हम लोग कॉनकेव में भी पढ़ते हैं। अगर ये प्रिंसिपल एक्सिस है और इसका सेंटर ओ है तो लाइट रेज यहाँ से आएगी तो बिल्कुल सीधा निकल जाएगी और यहाँ से आएगी तो सीधा निकल जाएगी बिना डेविएट हुए। इसका ये पहला प्रॉपर्टी है, क्लियर। अब इसके सेकेंड प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं, इसको आप बना लीजिए, ठीक है। नोट्स अच्छे से बनाइएगा, चलिए, तभी कोई पढ़ाई का मतलब निकलने वाला है। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं। ये एक लेंस है, उत्तल लेंस है, ठीक है, ये उत्तल लेंस है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है। हमको ये पता है कि ये दो स्फीयर से कट करके ये बना हुआ है। अभी हम लोग स्टार्टिंग में पढ़े हैं, तो दो स्फीयर है, हम मान ले रहे हैं यहाँ से इसको कट कर आधे से। जब ये पूरा वाला स्फीयर था ऐसे करके तो इसका सेंटर कुछ यहीं ना होगा सी वन, और जब ये वाला पूरा स्फीयर था ऐसे करके तो इसका भी तो सेंटर यहाँ पे होगा सी टू। अब हम इसको मिटा देते हैं, स्फीयर मैं ऐसा फील दिलाने के लिए बस बोला हूँ, क्या है सेंटर है, तो इसको बोलेंगे first centre of curvature, clear, curvature. और ये सेकेंड, सेकेंड सेंटर ऑफ कर्वर्चर। इसका जो सेंटर है वो क्या है, ओ है।
अब यहाँ से इन दोनों के बीच में, ठीक है, एक हमने एक फोकल पॉइंट ले लिया, फर्स्ट फोकल पॉइंट, और इन दोनों के बिल्कुल सेंटर में एक क्या हुआ, F two, second focal point, ठीक है। तो जब लाइट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चलती है, ठीक है, अब देखो एक्चुअल में ये जो लेंस होंगे बहुत पतले होंगे, लेकिन हम लोग बिल्कुल एक प्लेट के जैसे होंगे, ऐसे यही वाला प्लेट के जैसे होंगे, तो इसीलिए हम लोग बीच में ड्रा किए हैं। तो जब प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चलती हैं तो सेकेंड फोकल पॉइंट से निकल जाती है, सेकेंड फोकल पॉइंट से निकल जाती है। ये इसकी सेकेंड प्रॉपर्टी है। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, इसके सेंटर से होके जाए तो सीधा निकल जाएगी बिना डेविएट हुए, और अगर पैरेलल चलेंगी तो क्या होगा, फर्स्ट सेकेंड फोकल पॉइंट से निकल जाएगा। क्लियर, समझे? अगर सपोज दैट इसका जो थर्ड वाला पॉइंट है, अगर ये लेंस है, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है जिसको हम एफ वन मान ले रहे हैं, यहाँ पे सी वन मान ले रहे हैं। कई कई बुक में यहाँ पे एफ वन, यहाँ पे टू एफ वन, यहाँ पे एफ टू, यहाँ पे टू एफ टू, बिकॉज ये डिस्टेंस इसके इक्वल है तो दुगना करते हैं, लेकिन हम लोग चूंकि फील करने वाले हैं सी वन और सी टू को, एफ वन एफ टू को, तो हम लोग यही पढ़ेंगे। अगर लाइट रेज एफ वन से होकर के जाएगी, ठीक है, तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएंगी। अगर लाइट रेज एफ वन से होकर के आएगी तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। ये हमारा तीन जो लॉ है इसके बारे में हम लोग अच्छे से देखेंगे। तो फिगर आप बना लीजिए। फर्स्ट वाला था क्या है, जब बिल्कुल लेंस के सेंटर से जाएगी, ठीक है, और ये सेकेंड वाला क्या है, सेकेंड वाला है कि अगर पैरेलल जाएगी तो क्या होगी, डेविएट होने वाली है, क्या होगी, कन्वर्ज करने वाली है। और ये क्या होगी, अगर यहाँ से जाएगी तो पैरेलल चली जाएंगी। अगर यही चीज हम लोग किसमें देख लें, यही चीज हम लोग क्या देख लें, अगर हम लोग कॉनकेव में देख लें, कॉनकेव में अगर प्रिंसिपल एक्सिस के अगर पैरेलल चलने वाली है लाइट रेज, यहाँ पे भी एफ वन होगा और यहाँ पे क्या होगा, सी वन होगा, इसको आप नोट कर लीजिएगा। ये भी क्या होगा, सी वन होगा, यहाँ पे एफ टू होगा और यहाँ पे क्या आएगा, सी टू आएगा। तो प्रिंसिपल एक्सिस के जब पैरेलल चलती हैं तो लाइट रेज ऐसे डेविएट हो जाएंगे, लेकिन अगर पीछे की तरफ इसको बढ़ाया जाएगा तो ऐसा फील आएगा कि एफ वन से जा रहा है, और ये यहाँ से आएगा तो ये भी डेविएट बाहर निकल जाएगा, और इसको हम पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो ऐसा फील आएगा कि एफ वन से जा रहा है, ठीक है। मीन्स इसमें concave lens में क्या होता है, लाइट पैरेलल चलती है तो ऐसे निकलता है, ऐसे निकलता है, ऐसे। और जब कॉनकेव कॉन्वेक्स में करते हैं तो लाइट रे ऐसे आती है तो ऐसे आता है, मिलता है। क्लियर। तो हम इसके बारे में डिस्कस कर लिए, समझ में आया? तो आप इसको फिगर बना लीजिए। अब आप हेडिंग डाल दीजिए image formation of a convex lens, जो छह टाइप्स के इमेज हम लोग बनाना जानते हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं।
तो अब हम पढ़ने वाले हैं image formation of a convex lens. तो इमेज CONVEX LENS का कैसे image formation होगा, तो छह कंडीशन होते हैं। तो फर्स्ट कंडीशन में हम लोग देखेंगे means when object, when object is at infinite, infinite object जो है इनफाइनाइट पर जब है, अनंत पर जब है, तो हम क्या, हम लोग का image formation होना चाहिए, इसको देखते हैं। ये अपना CONVEX LENS है, ये CONVEX LENS हमने बना लिया। ये अपना प्रिंसिपल एक्सिस है, यहाँ पर एफ वन होता है, यहाँ पर सी वन होता है, बिल्कुल याद कर लीजिए सी वन ये बिल्कुल फर्स्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर ये वाला, और सेकंड सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ पे सी टू होगा, और इन दोनों के सेंटर पे क्या होगा, एफ टू होगा। Second focal point, second focal point, first focal point, first centre of curvature, second centre of curvature. जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पर है, ध्यान से सुनना है, इनफाइनाइट पर है तो लाइट रेज पैरेलल चल रही ना, तो light rays suppose that parallel चल रही हैं, यहां से पैरेलल चल रही है, तो पैरेलल चल रही तो किसके parallel, principal axis. This is the principal axis, principal axis, principal axis. और लाइट रेज अगर यहां से पैरेलल चल रही हैं तो कहां से मिलेगा, हम लोग अभी पढ़े हैं, सेकेंड फोकल पॉइंट से होके निकल जाएगा, सेकेंड फोकल पॉइंट से होके ये निकल जाएगा, क्लियर, सेकेंड फोकल पॉइंट से होके निकल जाएगा। ये फर्स्ट है। तो इसका जो बनेगा वो क्या बनेगा, इमेज क्या बनेगा, image formation के बारे में बात करें, इमेज क्या बनेगा, इमेज जो बनेगा पॉइंट इमेज, पॉइंट इमेज, ठीक है, फर्स्ट है पॉइंट इमेज, सेकंड है रियल, ठीक है, एंड थर्ड है इन्वर्टेड। इन्वर्टेड। जब भी रियल बनेगा तो क्या बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। अब सोचो, कई कई बुक में ऐसे भी देता है ना, कई कई बुक में ऐसे देता है। सपोज दैट ये अपना क्या है, एक CONVEX LENS है। अब लाइट रेज अगर ऐसे आ रही है, ठीक है, लाइट रेज क्या आ रही है, ऐसे आ रही है, और एक लाइट रेज ऐसे आ रही है। अब देखो ये दोनों पैरेलल हैं, इससे नहीं मतलब है कि प्रिंसिपल एक्सिस, जरूरी नहीं है कि प्रिंसिपल एक्सिस के ही पैरेलल हो, वो एक दूसरे के भी पैरेलल। एक कभी भी एक बात याद रखिएगा, जब भी इमेज बनाते हैं तो दो रेज की जरूरत पड़ती है, दो रेज से हम लोग इमेज बना लेते हैं। तो दो रेज पैरेलल्स आ रही हैं, फील नहीं आ रहा है वैसे ये पैरेलल हैं, हम लोग ऐसे पैरेलल्स दिखा रहे हैं, अब दिखा रही है, फील आ रही है, ठीक है। तो ये तो सीधा निकलने वाला भैया, थोड़ा सा डेविएट होगा, थोड़ा सा जब डेविएट होगा और ये बिल्कुल सीधा निकलेगा तो ये बिल्कुल एफ टू पर ही बनता है, ठीक है। तो अगर लाइट रेज एक दूसरे के पैरेलल, दो रेज आ रही है वे भी एक दूसरे के पैरेलल आ रही हैं, तो इसका इमेज ऐसे बुकों में बनाया जाता है, ठीक है। और जब लाइट रेज ऐसे एस सी वर्मा में ऐसे बनवाए हैं, CLASS 10 का अगर एस सी वर्मा का बुक निकालोगे तो उन्होंने ऐसे बनाया है, एन सी ई आर टी में भी ऐसे ही बना है। लेकिन अगर किसी किसी बुक में अगर ऐसे पैरेलल जा रही है, एक दूसरे के पैरेलल ऐसे तिरछा आ रही हैं, तो ऐसे यहाँ पे एफ टू में बनेगा, तो कुछ हाइट इसका होना चाहिए। और यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, बहुत बड़ा है यहाँ पे, ठीक है, ओ डैश की वैल्यू काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो ये अपना फर्स्ट है, तो इसको बना लीजिए। क्या है इमेज, इमेज फॉर्मेशन यही होगा, point image real and inverted. इसको हम मिटा दे। अब सेकेंड लिखिए, when the object is situated at infinite, um, the क्या है, middle of infinite and C1, C1 between, situated between infinite and C1। Second point में आप हेडिंग डालिए, ठीक है, सेकेंड पॉइंट में हेडिंग डालिए, इमेज फॉर्मेशन अभी हम लोग देख लेंगे, इमेज फॉर्म अबाउट इमेज फॉर्मेशन के बारे में जो भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। सेकेंड है कि जब ये CONVEX LENS है, प्रिंसिपल एक्सिस यहाँ पे है, हमको पता है यहाँ पे एफ वन होगा, यहाँ पे सी वन होगा, यहाँ पे एफ टू होगा, यहाँ पे सी टू होगा। लिखा है when object is at between infinite and C1, infinite and C1 के बीच में, जीवन नहीं दिखाई दे रहा आप लोगों को, सी वन, ठीक है। तो अगर हम लोग कहें कि इन इनफाइनाइट उधर है और सी वन यहाँ पे है, तो इनके बीच में अगर ऑब्जेक्ट को रख दिया जाएगा, ठीक है, तो लाइट रेज क्या होंगी, यहाँ पे O dash height of object principal axis के पैरेलल चलेंगी, कहाँ से जाएगा, एफ टू से निकल जाएगा, एफ टू से निकल जाएगा। और सेकेंड वाला लाइट रेज कहाँ से जाएगा, बिल्कुल इसके सेंटर से होके जाएगा, यहाँ से सीधा निकल जाएगा, एकदम सेंटर से होके निकलेगा। तो यहाँ पर कट कर रहा है ना, जब दो रेज एक दूसरे को कट करें तब जाकर के इमेज बनता है, यहाँ पर इमेज मीन्स आई आई डैश पर इमेज बनता है, means smaller than object, clear. Real क्या बोलेंगे फर्स्ट पॉइंट में, स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट। सेकेंड वाले में बात करेंगे हम लोग रियल, और थर्ड में इन्वर्टेड, ठीक है। ये थर्ड पॉइंट में हम लोग नोट कर सकते हैं।
थर्ड पॉइंट नोट कर लीजिए। अब इसके थर्ड फॉर्मेशन की बात करें, when object is situated at C1 means first centre of curvature, तो जब फर्स्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे देखें तब कहां बनेगा, हम लोग देखते हैं। ये फिगर बना लीजिए अच्छे से बच्चों, नोट्स अच्छे से बनाना, मुझे नोट्स से अपने बहुत प्रेम है, तो नोट्स बनाइएगा तभी फिजिक्स का कोई अर्थ निकलेगा। अब फिजिक्स का नहीं, हर एक सब्जेक्ट का अर्थ निकलता है, नोट्स रहता है तभी। चलिए अब हम लोग ये भी पढ़ लिए। अब हम थर्ड पॉइंट में हेडिंग डालेंगे। थर्ड पॉइंट में when object is at, when object is at C1, जब ऑब्जेक्ट C1 पर है, तो जब C1 पर है तो ये अपना उत्तल लेंस बना लिया गया, ठीक है। ये F1 है, ये F2 है, ये C1 है, ये F2 है और ये C2 है। मीन्स ऑब्जेक्ट को हम लोग यहीं पर रख दिए, ठीक है। ऑब्जेक्ट को जब हम लोग यहीं ओ ओ डैश पर रख देंगे, ठीक है, हम लोग कलर बदल लें, सब ब्लैक हो जाएगा तो गड़बड़ा जाएगा। चलिए आइए, यहाँ पर अगर हम O O dash height of object के ले लें, प्रिंसिपल एक्सिस के जब लाइट्स पैरेलल जाती हैं तो हमको पता है कहाँ से जाएगी, F2 से निकल जाएगा। और जब इस लेंस के सेंटर से होके जाएगा तो सीधा निकल जाएगा। यहाँ पर कट किया तो हमको पता है जहाँ पे कट करता है ना इमेज वहीं पे तो बनता है, C2 ऊपर ले लें, यहाँ पर कट किया है तो यहीं पर बन जाएगा, यानी कि आई I dash यहाँ पर बना। मीन्स जितना हाइट ऑब्जेक्ट का है उतनी ही हाइट क्या बनेगा, इमेज बनेगा। तो हम लोग इमेज फॉर्मेशन में लिखेंगे, इमेज फॉर्मेशन में या फिर इमेज डिटेल में लिखेंगे, फर्स्ट पॉइंट में लिखेंगे हम लोग equal than object, equal, equal to object लिख लो, English is a funny language, equal to object real, और थर्ड में हम बात करेंगे इन्वर्टेड, इन्वर्टेड। क्लियर समझे? अब हम लोग क्या बात करेंगे, अब ऑब्जेक्ट को कहां लिख दे, when the object is at between C1 and F1, means C1 और F1 के अगर बीच में रख दिया जाए तो क्या होगा, क्लियर। तो हम इसको मिटा देते हैं, बना लीजिए इसको, नोट कर लीजिए, ये वाला मिटा दे, मिटा दे। वस्तु के बराबर वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। कहां पर बनता है, तो C2 पर बनता है। चलिए मिटा देते हैं। अब हम लोग फोर्थ पॉइंट पढ़ा जाए। फोर्थ पॉइंट क्या है, फोर्थ पॉइंट पढ़ ले बेटा, when object is at between C1 and F1, C1 and F1 के बीच अगर रख दिया जाए ऑब्जेक्ट को तब क्या बनना चाहिए। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल्स गई, ये F1 है, ये C1 है, ये F2 है, ये C2 है, ठीक है। अब हम लोग क्या करें, C1 और F1 के बीच में तो कहीं भी रख दिया जाए, तो हम मान ले रहे हैं, मान ले रहे हैं यहाँ पर रख दिया गया। ओ ओ डैश की वैल्यू प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल्स गई, कहाँ से जाएगा, F2 से निकल गया, और अगर इसके सेंटर से होके गया लेंस के तो सीधा निकलेगा। तो अगर इमेज यहाँ पे कट किया मीन्स C2 के इधर बनेगा, ध्यान देना C2 के इधर बनेगा। अच्छे से अगर और कट किया चलो ठीक है, यही फील आ जाएगा। I R dash C2 अंदर है, ध्यान देना। मीन्स इमेज के बारे में, अबाउट इमेज के बारे में देखा जाए, अबाउट इमेज या डिटेल ऑफ इमेज के बारे में बात किया जाए तो क्या है, bigger than object, bigger than object means object से बड़ा, रियल एंड इन्वर्टेड मीन्स अगर इसको माना है वास्तविक उल्टा और ये वस्तु से बड़ा। ये हम लोगों ने इमेज देख लिया। फिफ्थ कंडीशन में ऑब्जेक्ट को कहाँ रख दिया जाए, एफ वन पे, मीन्स नोट, नोट कर लीजिए, फिगर बना लीजिए। अगले, अगले टॉपिक के बारे में देखा जाए, when object is at, is at F1, when object is at F1, तो ये अपना क्या है, लेंस है, CONVEX LENS बना लिया। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये F1 है, ये C1 है, ये F2 है और ये C2 है। तो प्रिंसिपल एक्सिस के अगर हम लोग पैरेलल चलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस के अगर हम पैरेलल चलेंगे तो पैरेलल चलेंगे तो हमको पता है कहाँ से जाने वाला है, F2 से निकलने वाला है। और अगर इसके सेंटर से होके अगर नेक्स्ट रेज निकलेगी तो यह बिल्कुल ऐसे निकलेगा, ठीक है। अच्छे से इसको बनाया जाए, लाइट रे ऐसे निकलेगा। अब ये जो लाइट है दोनों रेज ऐसे धीरे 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 एक दूसरे के पास होते चले जाए, तो ऐसा फील आएगा कि इनफाइनाइट पर बन रहा है, यानी कि बिगेस्ट, बिगर, बिगर जो भी है अंग्रेजी होता है। इमेज फॉर्मेशन के बारे में, अबाउट इमेज के बारे में बात करें हम, इमेज के बारे में, तो bigger than object, bigger than object, ठीक है, real, bigger than object, real, bigger than object at infinite, ये लिखना बहुत अच्छी बात है, इनफाइनाइट, रियल, और थर्ड है इन्वर्टेड। इन्वर्टेड तो बन ही रहा है, वो उल्टा बन रहा है ना, इन्वर्टेड तो बन ही रहा है। सिक्स कंडीशन, ये फिफ्थ था, ये फिफ्थ था, फिफ्थ था। सिक्स की बात करेंगे, सिक्स में क्या है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सिक्स वाला है। जब ऑब्जेक्ट को हम लोग ये ओ यहाँ पे लेंस का सेंटर एंड एफ वन के बीच में रख देंगे तो वर्चुअल इमेज बनता है। अक्सर न्यूमेरिकल क्वेश्चन यही से नोट कर लीजिए, फिगर बना लीजिएगा, मिटा देते हैं। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं, पढ़ते हैं six, when object is at between F1 and O, means center of lens, ऐसे बात किया जाए, सेंटर ऑफ convex lens, इसको नोट कर लो। हम लोग फिगर बनाए, ये हमने एक इमेज बना दिया, प्रिंसिपल एक्सिस है, यहाँ पे एफ वन है, यहाँ पे सी वन है, यहाँ पे एफ टू है, यहाँ पे सी टू है। हम अब ये अपना ऑब्जेक्ट यहाँ पर है ओ, ये ओ क्या है, लेंस का सेंटर यही ना होगा, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट को हमने रख दिया ओ डैश, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल यहाँ पे ओ डबल डैश ले, डबल डैश प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल एफ टू यहाँ से निकल जाएगा, क्लियर। अब ये चूंकि बहुत पास में है तो ये सेंटर से जाएगा तो ऐसे जाएगा, ठीक है, अच्छे से बनाया जाए, अच्छे से बनाया जाए, यहाँ से जाएगा, ठीक है। तो ये एक बात ध्यान दो, इन दोनों के बीच की दूरी धीरे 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 बढ़ती जा रही है, ठीक है। इन दोनों के बीच की दूरी क्या हो रही है, धीरे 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 बढ़ती जा रही है, तो ये कहीं भी नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर हम इसको पीछे की तरफ बढ़ाएं तो पीछे की तरफ बढ़ाएंगे, हम लोग कलर बदल दें, पीछे की तरफ अगर हम लोग बढ़ाएं, इसको मैं बिठा देता हूँ, थोड़ा जगह चाहिए मुझे, अगर इसको हम पीछे की तरफ ऐसे सीधी रेखा में बढ़ाएं और इसको भी पीछे की तरफ सीधी रेखा में बढ़ाएं तो देख रहे हो धीरे धीरे ये दोनों क्या होंगी, एक दूसरे के पास होती चली जाएंगी और ये कहीं पे इमेज बन जाएगा I I dash, means bigger than object and virtual, ठीक है, बिगर देन ऑब्जेक्ट वर्चुअल। और क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट जिस डिस्टेंस जिस डायरेक्शन में होगा उसी डायरेक्शन में इसका इमेज भी बन जाएगा। तो फर्स्ट पॉइंट में लिख दीजिएगा bigger than object, bigger than object virtual means आभासी, ठीक है, एंड क्या है, सीधा, सीधा का मतलब क्या बोला हम, क्या इंग्लिश लिखे, स्ट्रेट लिख देना, means as like of object, means object के जैसा ही वो बन जाएगा लेकिन बड़ा बनेगा, ठीक है। तो ये हमारा छह कंडीशन है, छठवां कंडीशन ये था। अब ये हम लोग पढ़ चुके हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं image formation of concave lens. Image formation of concave lens के बारे में इसको आप नोट कर लो, बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन था। Image formation of concave lens, हम नेक्स्ट में बात करें image formation of concave lens, image formation of concave lens. तो concave lens के बे-, बारे में हम लोग, इसके दो ही कंडीशन है, इसके दो कंडीशन है। फर्स्ट कंडीशन है when object is at infinite, when, when object is at infinite, object कहाँ पे है, इनफाइनाइट पे है, तो इनफाइनाइट पे है तो यहां से ये इमेज बनाएगा, ये इमेज बनाएगा, यहां से ये इमेज बना गया, ये है, ठीक है। तो हमको पता है यहाँ पे एफ वन होगा, यहाँ पे एफ टू होगा, सॉरी सी वन होगा, यहाँ पे एफ टू होगा, यहाँ पे सी टू होगा। तो प्रिंसिपल एक्सिस के एक तो पैरेलल लाइट रे जाएंगी, तो कहाँ से जाएगा, ये क्या करता है, बिखेर देता है ना, ऐसे डेविएट कर देता है, कंजर्व नहीं करता है, कन, कन, कंजर्व नहीं करता है, ठीक है। Converted and divergence, converted means मिलना, डाइवर्जेंस मतलब बिखेर देना। तो लाइट रे यहाँ से आया और क्या कर देगा, इधर निकाल देगा। लेकिन अगर इसको पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो ऐसा फील आएगा कि ये एफ वन से ही जा रहा है, ठीक है। तो इसका जो वस्तु का जो, अ, इमेज बनेगा वो पॉइंट इमेज बना, ठीक है, पॉइंट इमेज, क्या बात करेंगे, point image and smaller than object, smaller than object, ठीक है, एंड वर्चुअल, ठीक है। और एक बात और, जब भी इस तरह के केसेस बनेंगे तो इमेजेज होंगे वो सीधा बनेगा, ठीक है। तो हम इसको मिटा दें, बना लीजिए, ये नोट कर लीजिए और ये बना लीजिए, मिटा देते हैं, मिटा देते हैं। चलिए हम लोग अगर सेकेंड बात करें, when object is at finite distance, इसमें दो ही कंडीशन है, एक इनफाइनाइट पर है और एक क्या है, फाइनाइट पर है। तो हम सेकंड की बात कर लें, when object is at finite distance, तो फाइनाइट डिस्टेंस पे हम लोग देखते हैं कहाँ पे हो सकता है। जे हो गया concave lens, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस, ये एफ वन, ये सी वन और ये एफ टू और ये सी टू। तो प्रिंसिपल एक्स, अब देखो ऑब्जेक्ट को कहीं भी रख दिया जाए फाइनाइट डिस्टेंस पे, यहाँ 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 कहीं भी रख दो, मान सपोज that मैं यहीं पे रख दिया, ओ डैश प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई, लाइट रेज किधर जाएगा, इधर निकल जाएगा। और एक जो क्या है, एक लाइट रेज कहाँ है, सेंटर से निकल जाएगा। तो अगर हम इसको पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो ऐसा फील आएगा या फोन से जा रहा है, लेकिन जहां पे कट करेगा यहाँ पे इमेज बनेगा, कटता हुआ प्रतीत होता है, आई आई डैश, ठीक है। तो स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट से छोटा है और क्या है, सीधा है और क्या है, वर्चुअल इमेज बनाएगा, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, यहाँ भी है smaller than object, small than object लिख लो, स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट लिख लो, कुछ भी लिख लो, smaller, smaller than, than object, first point है, और क्या है, वर्चुअल, ठीक है, और क्या है, सीधा बनेगा, मींस वाई एक्सिस के ऊपर बनेगा। ये अपना है image formation of concave lens, clear. अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, क्योंकि लेक्चर बहुत बड़ा हो गया। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कि लेंस का लीनियर Magnification क्या होती है, लेंस का लीनियर Magnification क्या होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, क्लियर। और आगे चल के हम लोग एक ये बात डिस्कस ये करेंगे कि लेंस के लिए फॉर्मूला क्या होता है, लेंस फार्मूला क्या होती है, और जो सबसे ज्यादा बच्चों को ट्वेल्थ वालों को एक्साइटेड करता है लेंस मेकर फार्मूला, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए और चैनल को सपोर्ट करिए, ठीक है। और ये लेक्चर्स जिन लोगों को भी ज़रूरत है उन लोगों को शेयर करिए, और लेक्चर को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।